तो सर पिछली वीडियो में हमने ये पढ़ा अपभ्रंश तक का दौर, लेकिन ये सिर्फ सामान्य नॉलेज दी जा रही है। अभी तक तो सिर्फ आपको सीमा काल ही बताए गए हैं और कौन सी उसकी क्षेत्रीय बोलियां हैं यही बताए गए हैं। लेकिन आगे आने वाले वीडियोस में अपभ्रंश को और ज़्यादा खोलेंगे, क्योंकि आपको पता है कि हिंदी का जो पूर्व क्रम रहा है वो अपभ्रंश ही है, 500 ईस्वी से लेकर 1000 ईस्वी तक, फिर उसी से आगे सब रूप जो हिंदी का बना है। तो अपभ्रंश को पढ़ना बहुत लाजमी है। तो हम क्या करेंगे कि अभी आपको बता देते हैं कि जैसे प्राकृत में जो पांच मुख्य, वैसे तो छः जहाँ पर दिए गए हैं ब्राचड़ को मिलाकर, तो पांच मुख्य ब्राचड़ को बीच में मिला लेते हैं, शौरसेनी, पैशाची, ब्राचड़, महाराष्ट्री, मागधी और अर्धमागधी जो प्राकृत हैं। यही सब रूप 500 ईस्वी से लेकर 1000 ईस्वी तक जब पहुंचा तो इनको क्या कहा गया, तब इनको कहा गया साथ ही शौरसेनी अपभ्रंश, पैशाची अपभ्रंश, ब्राचड़ अपभ्रंश, महाराष्ट्री, मागधी और अर्धमागधी अपभ्रंश। ठीक है जी। तो इन्हीं अपभ्रंश यानी यही शौरसेनी अपभ्रंश, पैशाची अपभ्रंश, इन्हीं से ही आगे जो है इन नौ भाषाओं का निर्माण हुआ है। ओके साथियों, तो वही हम जो है आगे पढ़ने वाले हैं, जो इम्पोर्टेंट है वही बताऊंगा। वैसे तो ये वाली चीज़ें जो है ये ज़्यादा पढ़ने के लायक नहीं है, लेकिन फिर भी अपभ्रंश में कोई ख़ास बड़ा साहित्य नहीं रचा गया है। कुछ ज़रूर जैन साहित्य रचा गया है, लेकिन वो भी आने वाले समय में जब आदिकाल शुरू करेंगे तो पढ़ाएंगे, लेकिन फ़िलहाल तो आगे जे वाला पढ़ लेते हैं। तो जो शौरसेनी अपभ्रंश है इसमें कौन कौन सी भाषाएं उपभाषाएं जो हैं आई हैं, तो पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी में आपको पता ही होगा, पढ़ा ही है, जिसमें ब्रज आ जाती है, खड़ी बोली आ जाती है, फिर अपनी हरियाणवी है और कन्नौजी है, ठीक है, बुंदेलखंडी है। तो पांच जो है इसमें मिल जाती हैं। तो पश्चिमी हिंदी का विकास जो टोटल रूप से किस किससे हुआ है, वो शौरसेनी से हुआ है। ठीक है साथियों, ये याद रखना है। और मूलतः यही कहा जाता है कि हिंदी का विकास भी इसी से हुआ है, क्योंकि खड़ी बोली का निर्माण जब हो रहा है शौरसेनी से, क्योंकि पश्चिमी हिंदी में ही आती है खड़ी बोली, तो भाई है ना, तो हिंदी आज जो मानकीकरण हुआ हिंदी का तो खड़ी बोली का है। तो कुल मिला के एक ही बात है भाई कि जी भाई समझ लीजिए कि पश्चिमी हिंदी शौरसेनी से निकली है और राजस्थानी भी, पहाड़ी हिंदी भी और गुजराती भी। ठीक है, तो पांच जो हैं आपको पता ही होगा कि हिंदी की उपभाषाएं जो है मानी जाती हैं। ठीक है, आगे देखिए पैशाची, तो इसमें लहंदा और पंजाबी भाषा निकली है। ठीक है जी, ब्राचड़ से सिंधी भाषा निकली है, ओके, फारसी लिपि में जो लिखी जाती है भाषा। आगे महाराष्ट्री, महाराष्ट्री से मराठी निकली है। मागधी, मागधी से कौन सी निकली है साथी, तो ये बहुत पूछा जा सकता है। मागधी से बिहारी, बांग्ला, उड़िया, असमिया। ठीक है जी, तो याद रखना है जी, बिहारी, बांग्ला, उड़िया। बिहारी का तो आपको पता ही होगा, ठीक है, लेकिन बांग्ला, उड़िया, असमिया का भी यही से, असमी यानी असम की जो भाषा है साथियों। ठीक है, उसके आगे देखिए अर्धमागधी, तो अर्धमागधी से पूर्वी हिंदी का विकास हुआ है जी।
ओके, याद रखना है। आगे क्या लिखा जा रहा है कि उपर्युक्त विवरण से स्पष्ट होता है कि हिंदी भाषा का उद्भव अपभ्रंश के शौरसेनी, अर्धमागधी और मागधी रूपों से हुआ है। तो ये आपने कंठस्थ कर लेना है, यानी हिंदी भाषा का उद्भव जो है इनसे हुआ है। अभी हिंदी भाषा का उद्भव मैंने पीछे बताया भाई शौरसेनी से मूल रूप से, तो ये तो है ही, लेकिन अगर हम देखें हिंदी की जो बोलियां हैं साथियों, है ना, बोलियां देखिए आप, वो अर्धमागधी की यदि हम बात करते हैं जैसे कि उससे अवधी निकली है, तो वो भी हिंदी का एक रूप है, तो ये तीनों से ही मान सकते हैं। लेकिन मूल रूप से यदि बात करें हिंदी, तो वो खड़ी बोली का स्वरूप जो है आज हिंदी उसी को ही माना जाता है, तो वो शौरसेनी है, ठीक है, शौरसेनी याद रखना है बस, ये जो जो चीज़ बता रहा हूँ। आगे देखिए भाई, हिंदी प्रदेश उपभाषाएं तथा बोलियां, ठीक है, उपभाषाएं यहाँ पर दे रखी हैं और बोलियां इधर दे रखी हैं जी आपकी दाईं ओर, ठीक है। तो पढ़ लेते हैं हिंदी भाषा का क्षेत्र कौन कौन से हैं। हिमाचल प्रदेश है, पंजाब का कुछ हिस्सा है, हरियाणा है, राजस्थान है, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तरांचल और उत्तरांचल जिसको अभी उत्तराखंड के नाम से भी जाना जाता है, छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश तथा बिहार है, जिसे हिंदी भाषी प्रदेश कहा जाता है। और इस पूरे क्षेत्र में हिंदी की पांच उपभाषाएं हैं जिनके अंतर्गत मुख्यतः दस बोलियां हैं, ठीक है। कितनी बोलियां हैं? दस बोलियां हैं। और जहाँ हो गई साथी टंकन में मिस्टेक, दस नहीं है अठारह आएगा, ओके। तो मैं भी वो देख रहा था कि दस कैसे लिखते हैं, किताबों में हो जाता है भाई। नगेंद्र की पुस्तक से है, डॉक्टर नगेंद्र की दृष्टि की बुक में बहुत अच्छे से दे रखा है, हम वो पढ़ाएंगे तब जब आगे आने वाली वीडियो, ठीक है, आएगी। तो पश्चिमी हिंदी जो उपभाषा है, पांच उपभाषाएं हिंदी की, ठीक है, और बोलियां जो हैं हिंदी की कितनी हैं साथियों, वो हैं अठारह, ओके जी। पहली है जैसे कि आप देख सकते हैं खड़ी बोली, जिसको कोरवी के नाम से भी जाना जाता है, ब्रज भाषा, हरियाणवी, बुंदेली, कन्नौजी, ठीक है। फिर उसके आगे है पूर्वी हिंदी, जिसमें अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी आ जाती है। राजस्थानी, इसमें पश्चिमी राजस्थानी जिसको मारवाड़ी के नाम से जाना जाता है, पूर्वी राजस्थानी जयपुरी के नाम से जाना जाता है, उत्तरी राजस्थानी मेवाती के नाम से जाना जाता है, दक्षिणी राजस्थानी मालवी के नाम से जाना जाता है। तो ये आपने जो उपनाम है इनके जरूर याद कर लेने, ऐसे एक डायग्राम बना लेते हैं जी, ठीक है। ये राजस्थान है जी, क्या है, आर लिख देते हैं बीच में, ठीक है। और ये है भाई हमारा नॉर्थ, ये साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है जी, ठीक है। तो हमने क्या करना है, पश्चिमी राजस्थानी समझ लीजिए, राजस्थान का जो पश्चिम है, पश्चिम क्या है जी राजस्थान, ये वाला वेस्ट है, तो मारवाड़ी इसको लिख देते हैं जी, ये मारवाड़ी इस साइड की बोली को कहा जाता है जी, ठीक है। और यदि हम पूर्वी राजस्थान की बात करें तो पूर्वी राजस्थान जयपुर, ठीक है, जयपुरी कहा जाता है पूर्वी राजस्थान, जयपुरी, और इसको ढूंढारी नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये प्रश्न मैंने पिछले दिनों पूछा भी था, तो ये आपने याद कर लेना है जी, ढूंढारी भी इसको कहा जाएगा। अगर हम नॉर्थ साइड की बात करें साथियों, नॉर्थ यानी उत्तरी राजस्थान की, तो इसको मेवाती कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? मेवाती कहा जाता है राजस्थान की इस बोली को। और दक्षिण साइड की बात करें तो इसको हम क्या बोलेंगे, मालवी बोलेंगे जी। जैसे कि पंजाब के दक्षिणी हिस्से में जो बोलियाँ बोली जाती है उसको मालवे दी है ना, ਮਾਲਵੇ ਦੀ ਬੋਲੀਆਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲਿਆ मैं यहाँ पर। तो कहने का तात्पर्य यही कि मालवी कहा जाएगा राजस्थान के दक्षिण हिस्से की बोली को, ठीक है। तो ये आगे साथियों देखेंगे तो पहाड़ी, पहाड़ी में मुख्यतः तीन मिल जाती है, लेकिन नगेंद्र ने क्या करा है कि दो भागों में बांट दिया है, एक पश्चिमी पहाड़ी और मध्यवर्ती पहाड़ी, कमा-, कुमाऊनी और गढ़वाली। लेकिन एक तीसरा भी लिख लीजिए साथियों, नेपाली, ठीक है, नेपाली, इसको हम पूर्ववर्ती में रख सकते हैं, लेकिन तीन जो हैं पहाड़ी में रखेंगे। एक कौन सी, कुमाऊनी, गढ़वाली और नेपाली। ये तीन आप याद करिए इसमें सीधा ही। पश्चिमी पहाड़ी, मध्यवर्ती पहाड़ी अगर नहीं याद करना है कोई दिक्कत नहीं है, ये तीन आपने याद कर लेनी है, एक कुमाऊनी, दूसरा गढ़वाली और तीसरा नेपाली, ठीक है जी। आगे चलते हैं तो आगे क्या है, बिहारी। बिहारी में आपको पता है ये भोजपुरी है, मगही है और मैथिली है, ठीक है साथियों। तो ये उपभाषा, उपभाषाएं और अठारह बोलियों को आप ज़रूर याद करें, ठीक है जी। बहुत बहुत धन्यवाद। अगली वीडियो में जल्दी प्रस्तुत करेंगे।